नमस्कार दोस्तों, ये इस वीडियो में हम बात करेंगे civil court clerk और प्यून के ऊपर, ठीक है। और ये आप लोगों के डिमांड के ऊपर ये वीडियो है, ठीक है, क्योंकि अभी आ, कुछ टीचर्स या कोई टीचर जो है civil court के ऊपर एक वीडियो बनाए हैं, syllabus के ऊपर, पैटर्न के ऊपर, ठीक है। तो हम यही कहना चाहेंगे कि भाई आप लोग जो है फ्यूज़ बल्ब के चक्कर में ना पड़े, क्योंकि जो फ्यूज बल्ब कितना भी कुछ भी हो जाएगा ना तो वो लाइट वाइट नहीं करने वाला है। बन आजकल का जो बल्ब आता है वो बनता बनता नहीं है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा इन सभी चीज़ों पे। असल में वो लोग वो लोग जो है आउटडेटेड हो चुके हैं इस मामले में कि पैटर्न क्या होगा। पढ़ाते होंगे, अच्छा पढ़ाते होंगे, हम इस चीज़ के लिए ये नहीं कह रहे हैं कि हाँ नहीं पढ़ाते होंगे, बहुत अच्छा पढ़ाते होंगे वो, लेकिन जो एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा, कट ऑफ कितना जा सकता है, या एग्ज़ाम कैसे होगा, या क्या क्या एग्ज़ाम में क्या करे, इंटरव्यू कैसे करे, क्या करे नहीं करे, तो इन सभी चीज़ों में कुछ लोग जो हैं, कुछ टीचर्स जो है आउटडेटेड हो चुके हैं अब। तो इसलिए हम यही आपसे कहेंगे, अनुरोध करेंगे कि भाई ये ये बात सही है कि मेरा जो लाइट सही नहीं है, मेरा आ, जो बोर्ड है पीछे का वो आप देख रहे होंगे उतना ढंग का नहीं मिलेगा, वीडियो क्वालिटी उतना ढंग का नहीं मिलेगा, हो सकता है कि आवाज़ भी सही से ना मिले, लेकिन आपको जो कंटेंट देंगे ना वो प्योर देंगे, ओरिजिनल देंगे, और वही देंगे जो एग्ज़ाम में आपको आएगा, ठीक है। तो हम आप लोगों से यही गुजारिश करेंगे दोस्तों कि ज़्यादा नहीं, अभी जो हम बैच जो चला रहे हैं, ठीक है, और आगे अगर आप लोग का सहयोग रहा, सिंपल सा चीज़ हम आपको बताते हैं, हम ज़्यादा पैसा नहीं लेते हैं, दो सौ उनचास रुपया लेते हैं, ठीक है। दो सौ उनचास रुपया में civil court clerk और प्यून और बिहार सी जी एल और उसके बाद में जो है B S P C L का बैच चला रहा है। अगर आप लोग सहयोग करते हैं, सहयोग केवल हमको ये नहीं कि हमको कुछ चाहिए आपसे ऐसे ही फ्री में, कुछ नहीं चाहिए, आप जो है ना दो सौ उनचास रुपये वाला कोर्स हमसे जो है परचेज कीजिए, ठीक। ज़्यादा नहीं, अगर इसमें से इसमें अगर चार सौ से पाँच सौ लड़का अगर परचेज कर लेता है तो भाई हम बोर्ड और कैमरा हमको चाहिए। अगर हम ख़रीद लेते हैं बोर्ड और कैमरा, डिजिटल बोर्ड और कैमरा, तो हम आपको ये गारंटी ज़रूर देंगे, ठीक है, आपको ये गारंटी ज़रूर देंगे कि हम आपको civil court clerk और civil court का जो peon का एग्ज़ाम होना है, ठीक है, उसके बाद में जो बिहार सी जी एल का होना है और Bihar S S C inter level का होना है, इस चार एग्ज़ाम में जो भी लोग पार्टिसिपेट करेंगे उन, उनका जो है हम तैयारी बेहतर करा सकते हैं, बेहतरीन करा सकते हैं, ठीक है। औरों की अपेक्षा हम बेहतर करा सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि जितने सारे लोग अभी civil_court पे के ऊपर वीडियो बनाते हैं, जितने सारे जितने सारे का हम बोल रहे हैं, एक आध को छोड़ दो, एक दो होगा कोई उसमें जिसको हम नहीं जानते हैं, जो ठीक ठाक होंगे। जो भी लोग आप देखते हैं चेहरा एकदम पूरा वेल ड्रेसअप करके आते हैं और ये सब, तो उन लोगों किसी कोई भी उसमें से एग्ज़ाम ना क्रैक किया हुआ है कभी भी, ना कभी कंपटीशन के दौर से गुजरा हुआ है, क्योंकि हम एक एक को उसमें जानते हैं, ठीक है, पर्सनली जानते हैं, नाम नहीं लेंगे किसी का, लेकिन हम उन सभी को पर्सनली जानते हैं। कोई एग्ज़ाम ना क्रैक किया हुआ है ना कुछ किया हुआ है, ठीक है ना, उस दौर से भी गुजरा नहीं है कोई जो है। खैर ठीक है, वो लोग जो है अपना काम कर रहे हैं, अच्छा है, आ, लेकिन आपको जो है ना सही सजेशन वही दे सकता है कि कम से कम इसमें वो फेल भी हुआ हो, ठीक है, कम से कम जो है आ, तो इसलिए बोल रहे हैं दोस्तों कि ज़्यादा नहीं, अगर अगर जो है मेरा अगर दो सौ उनचास वाला भी तीन सौ से चार सौ के बीच अगर कोर्स बिकता है, ठीक है ना, तो हम जो है डिजिटल बोर्ड और कैमरा हमको दो चीज़ चाहिए होगा, और ये दो चीज़ अगर हो जाता है तो हम आपका तैयारी जो है बहुत बेहतरीन तरीके से करा सकते हैं, पूरी शिद्दत के साथ, पूरी मेहनत के साथ, ठीक है। तो कंटेंट हम अच्छा देंगे, हम ये नहीं कहेंगे कि आपको कि हम दिन भर लाइव करेंगे, दिन भर पढ़ाएंगे, वो नहीं, हम आपको दो घंटा भी पढ़ाएंगे ना तो इतना ज़रूर हम कर देंगे कि आपका जो है तैयारी बेहतर हो जाएगा। तो कोशिश कीजिएगा जो भी लोग होंगे, अगर जो लोग परचेज करने वाले होंगे, ये नहीं हम आपसे ऐसे ही पैसा नहीं मांगना चाहते हैं, हमको चाहिए मतलब मेहनत करके पैसा चाहिए, ठीक है। तो इसलिए कोशिश कीजिएगा। चलिए हम आपसे ये कह <clears throat> अब बात करते हैं civil_court clerk का जो syllabus है उसके ऊपर। देखिए भाई, पिछला बार जो civil_court का जो syllabus था, जो पैटर्न था, पैटर्न पे पहले बात करते हैं। तो क्लर्क में आपको पहले पीटी होगा, पीटी होगा, फिर उसके बाद में जो है मेंस होगा, ठीक, फिर उसके बाद में जो है आपको इंटरव्यू होगा, ठीक है, इंटरव्यू होगा। तो यहाँ पे क्या है ना कि पीटी पिछला बार जो हुआ था वो सौ नंबर का हुआ था, जिसमें पच्चीस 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 का चार सब्जेक्ट पूछा गया था। लेकिन इस बार जो है ना ये syllabus में नहीं है, इस बार जो है ये syllabus में नहीं है, आ, ये पैटर्न में नहीं है, ठीक है। अब जो ये चेंज हो चुका है, ये पूरी तरह से क्या हुआ है, ये बदल चुका है, ठीक है। और ये भी जो है मेंस का भी जो पेपर है जो पिछला बार हुआ था उस बार से इस बार जो है चेंज हो चुका है, इस बार भी अलग होने वाला है, ठीक। और इस बार इंटरव्यू तो 10 नंबर का इंटरव्यू होता है, वो सबका सेम है। देखो सबसे पहले ये 90 नंबर का होगा, ये भी आपका 90 नंबर का होगा और ये 10 नंबर का होगा। और जो मेरिट बनेगा वो 90 प्लस 10 इस 100 नंबर पे बनेगा। इसका केवल जो है क्वालिफाई रहेगा, ये आप सिर्फ पीटी में जो है क्वालिफाई कीजिएगा 90 नंबर पे, और क्वालिफाई करने के बाद ये दोनों आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। मतलब पहले ये मेंस दीजिएगा, फिर उसके बाद इसमें जब आपका हो जाएगा तब आपका जो है इस पे जो है आप दीजिएगा, ठीक है। इसमें तो <clears throat> हो गया ये। चलिए अब दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले, देखिए एक जो है कोर्ट रीडर का मेरे पास पेपर है और दूसरा पेपर हाई कोर्ट असिस्टेंट का है, ठीक है। हाई कोर्ट असिस्टेंट जो पिछला बार एग्ज़ाम हुआ था 2015 में जो एग्ज़ाम हुआ था 16 में, वो वाला जो पेपर है उस समय का, अब और जो ये इस साल जो पिछला साल एग्ज़ाम हुआ 2023 में, इस साल का है ये, तो दोनों में क्या डिफरेंस है। उस समय जो हुआ था 25 25 25 करके दिया हुआ था, इस बार जो है अलग पैटर्न दिया है। इसमें अलग पैटर्न क्या दिया है तो आपको बता देते हैं कि, तो यानी मेरे मूल्य कहने का मतलब ये है कि उस समय अभी जो है हाई कोर्ट का भी पैटर्न चेंज हो गया, आपको civil court कोर्ट रीडर का भी चेंज हो गया। इसी तरह से आपका चेंज होना है किसमें, civil court clerk में भी चेंज होना है, ठीक है। तो आप पुराने पैटर्न को दिमाग में लेकर के एकदम मत चलिएगा, ठीक है। आपका जो एग्ज़ाम होगा 90 नंबर का होगा, इससे ज़्यादा एग्ज़ाम मतलब 100 नंबर का एग्ज़ाम नहीं होना है, ठीक है। तो अभी 90 नंबर में क्या क्या पूछेगा सो हम आपसे जो है डिस्कशन करते हैं। तो 90 नंबर में आपसे जो पूछेगा, ठीक है, वो सबसे पहले आपका जो है मैथ का आता है। क्या आता है, मैथ आता है, ठीक, मैथ आता है। तो मैथ आपसे जो क्वेश्चन जो करेगा वो 10 क्वेश्चन करेगा। मैथ कितना, मैथ में 10 क्वेश्चन रहेगा मैथ में, ठीक है। और मैथ के बाद जो है आपको रीड द फॉलोइंग, उसके बाद में जो है मैथ के बाद आपको मिलेगा रीजनिंग। रीजनिंग जो आपको मिलेगा, ठीक, रीजनिंग जो आपको मिलेगा इसमें आपको मिल जाएगा दस रीजनिंग मिलेगा, दस रीजनिंग मिलेगा, ठीक है, दस रीजनिंग मिलेगा, ठीक है, दस क्या मिलेगा, रीजनिंग मिलेगा। उसके बाद में जो है इंग्लिश है, इंग्लिश जो आपको बीस नंबर का इंग्लिश मिलेगा, ठीक, कितना नंबर का इंग्लिश मिलेगा, बीस नंबर का आपको इंग्लिश मिलेगा। और बीस नंबर इंग्लिश के बाद जो है बीस नंबर का हिंदी मिलेगा, बीस नंबर का हिंदी मिलेगा, बीस नंबर का। कितना नंबर का हिंदी मिलेगा? बीस नंबर का, ठीक है। बीस नंबर का आपका हिंदी हो जाएगा। कहाँ गया? हाँ, बीस नंबर का हिंदी हो जाएगा। उसके बाद में जो है आपका आ, ये हो जाएगा कंप्यूटर, कंप्यूटर, कंप्यूटर जो है आपका हो जाएगा पंद्रह नंबर का। कितना हो जाएगा? पंद्रह नंबर का आपका जो है कंप्यूटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पंद्रह नंबर का कंप्यूटर हो जाएगा। उसके बाद जो है पंद्रह नंबर का कंप्यूटर हो गया। उसके बाद पंद्रह नंबर का कंप्यूटर हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद आपको जो है आ, एक और बच गया इसमें जीके जीएस, जीके जीके जीएस जो है ये आपको जो है पंद्रह नंबर का हो जाएगा, यानी कि दस दस बीस, बीस चालीस, बीस साठ, तीस नब्बे। अब देखिए इसमें एक चीज़ और है, जीके जीएस में एक से दो को, एक से दो क्वेश्चन आपको लीगल, लीगल टर्म रहेगा जो आ, कोर्ट का होता है, इसको पढ़ने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत बड़ा सेक्शन है जो आप कंप्लीट नहीं कर पाएंगे और इसके चक्कर में जो है ये सब चीज़ छूट जाएगा, ठीक है। ये आप कर सकते हैं, इसके लिए हम पीडीएफ देते हैं, ठीक। और ये आपको हम करा देंगे, ठीक है ना। इंग्लिश हम आपको करा देंगे, रीजनिंग करा देंगे, मैथ, मैथ करा देंगे। अभी सेट प्रैक्टिस भी अपने ग्रुप में कराते हैं। तो ये आपका पीटी क्या है, और पीटी आपको इसी पैटर्न पे होना है, ठीक है। मैथ में आपको मुश्किल से छः से सात चैप्टर पढ़िएगा, कंप्लीट हो जाएगा। रीजनिंग, रीजनिंग देखिए कहना मुश्किल, लेकिन ओवरऑल जो आपका मैथ होता है वो पढ़ना ही पड़ता है, लेकिन मोटा मोटी जो छः से सात चैप्टर है मुख्य मुख्य उसका कहिएगा discussion करेंगे, मतलब केवल मैथ का अलग से, केवल रीजनिंग का अलग से, केवल इंग्लिश का अलग से, केवल हिंदी का अलग से, केवल जो है कंप्यूटर अलग से, जीके जीएस अलग से, ठीक है। तो ये आपको जो है ना, ये इस पैटर्न पे आपको एग्ज़ाम होना है नब्बे नंबर में। और आपको हम बता देते हैं कट ऑफ, कट ऑफ आप लोग बार बार पूछते हैं कितना नंबर लाएंगे तो मेरा हो जाएगा, कितना नंबर लाएंगे तो मेरा पीटी हो जाएगा। तो सबसे पहले देखिए इसमें तैंतीस सौ पच्चीस करीब करीब जो है सीट है, हो सकता है कि इसमें कुछ बढ़े भी। तो अगर सपोज अगर चौंतीस सौ अगर मान लेते हैं सीट, इसमें चौंतीस सौ अप्रॉक्सीमेटली अगर सीट आप मान लेते हैं तो चौंतीस सौ का ये दस गुना रिजल्ट देना है, ठीक है। तो दस गुना जब रिजल्ट देगा तो ये चौंतीस हज़ार हो गया, ये इतना रिजल्ट, ये इतना रिजल्ट आएगा। अभी तक जो वैकेंसी है उस हिसाब से चौंतीस हज़ार रिजल्ट आना है।
और लड़का कितना इसमें अपीयर हुआ है, मतलब फॉर्म अप्लाई किया है भाई, चार से सवा चार लाख लड़का इसमें फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं, ठीक है। क्योंकि इसमें बहुत सारा डॉक्यूमेंट अलग से मांगा जा रहा था, तो इसलिए इसमें चार से सवा चार लाख ही लड़का अप्लाई किए हुए हैं। और इसमें से एक लाख अस्सी हज़ार करीब करीब वन सेवन नाइन जो वन पॉइंट सेवन नाइन लाख है लड़का को बाहर किया गया है। समझ रहे हैं बात को? तो यहाँ से जो है अगर वहाँ तो आपको मुश्किल से मुश्किल से ढाई लाख लड़का जो है इसमें है, इससे ज़्यादा नहीं है। हाँ, वो लड़का को अगर वो आगे जो है और कोई फॉर्म या कोई एडिट का ऑप्शन दे करके अगर सुधार करवा दे तो वो अलग चीज़ है, लेकिन अभी तक जो है ढाई लाख के करीब करीब लड़का है इसमें, इससे ज़्यादा लड़का नहीं है। कंपटीशन में मात्र बीस से पच्चीस परसेंट लड़का होता है, तो चौंतीस हज़ार जो लड़का होगा ना, थोड़ा मोड़ा ढंग से पढ़ने वाला, वो सब इसमें आ जाएगा। जो अच्छा से थोड़ा सा भी पढ़ता है तो वो लड़के यहाँ पे आ जाएंगे कंपटीशन में। और वो जो है उस उनका जिनका तैयारी मतलब अगर नब्बे नंबर एग्ज़ाम, नब्बे नंबर का अगर एग्ज़ाम ले रहा है, जैसे कोर्ट रीडर का पेपर था, कोर्ट रीडर का अगर आप पेपर देखे होंगे, इस टाइप का अगर पेपर आता है, कोर्ट रीडर का पेपर कोई आसान पेपर नहीं था, मॉडरेट टाइप का था। अगर इस टाइप का अगर पेपर आता है तो आप मोटा मोटी मान के चलिए कि आपका चौंसठ से पैंसठ नंबर अगर आप लाते हैं, यूआर में है, चौंसठ से पैंसठ नंबर लाते हैं, यूआर में है, तो आपका जो है ये कंप्लीट हो जाएगा। मतलब कंप्लीट बोले तो आप जो है ना पीटी क्वालिफाई कर लीजिएगा दोस्तों, पीटी क्या कर लीजिएगा, क्वालिफाई कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद बताते हैं अब मेंस जो होना है दोस्तों, चालीस नंबर का इसमें जो है आपको क्या होगा, चालीस नंबर का, चालीस नंबर का सब्जेक्टिव होगा, जिसमें बीस जो है इंग्लिश से और बीस जो है हिंदी से होगा, बीस <coughs> हिंदी से होगा। तो इसलिए ये आपके लिए जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो अभी से ही हम हम आपको दो सौ उनचास रुपया जो लेंगे, केवल पीटी के लिए नहीं लेंगे, मेंस का भी हम तैयारी कराएंगे। और आप लोग कोशिश कीजिए, ज़्यादा नहीं, मेरा पाँच सौ, चार सौ से पाँच सौ कोर्स जो है बिकना चाहिए। जितना में हमको बोर्ड आ जाए, जितना में हमको कैमरा आ जाए, पक्का कह रहे हैं, बाकी हम उसके बाद पैसा नहीं लेंगे, ठीक है। उसके बाद लड़कों से खास करके जो है civil court वाले लड़कों से हम एक रुपया नहीं लेंगे, ठीक है ना। तो भाई कोशिश कीजिए, जो भी लोग हैं जुड़े हुए, जल्दी से इसको जो है ये कराइए। हम आप लोगों को जो है जितना सारा कंटेंट होगा और जो भी होगा वो इसके आगे जो है हम बढ़िया से जो है वेल जो है तरीके से इसको हम कराएंगे और आपको एग्ज़ाम में शत प्रतिशत निकलवाने की गारंटी लेते हैं, पीटी और मेंस दोनों, ठीक है ना।
थोड़ा मेहनत आपको करना है, मेहनत आप ही को करना है, लेकिन हम यहाँ से जो भी सजेस्ट करेंगे, जो भी चीज़ पढ़ने के लिए बोलेंगे, हम जो है निकलवाने का ज़रूर जो है ये कोशिश करेंगे कि आपका जो है एग्ज़ाम निकलवा दें। तो मेरे साथ वही है, ये जो लाइट बोर्ड कैमरा ये सब देख रहे हैं, बस मेरे को ये चीज़ चाहिए ढंग से, थोड़ा सा इसमें जो है हम मार खा जाते हैं। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। हमको नहीं, मतलब हम उतना दिन से ये सब चीज़ नहीं बोलना चाह रहे थे, लेकिन दिक्कत क्या है ना दोस्तों, लोग आकर के कुछ भी बक के चले जाते हैं, लड़का लोग जो है भ्रमित भी हो जाता है। ठीक, अब देखिए, अब आगे आइए, इसका मेंस का अभी रहने दीजिए, मेंस का हम इसमें बाद बाद में जो है फुल discussion करेंगे, दस नंबर का इंटरव्यू आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखिए, हाँ एक बात और, सर बोल रहे थे कि इसमें जो है फॉर्म जो है उन्नीस लाख भराया है, तो हम उनको वैसे बता दें जानकारी के लिए कि फॉर्म जो है उन्नीस लाख नहीं भराया है, ये रजिस्ट्रेशन हुआ था अठारह लाख समथिंग। ठीक है, अठारह लाख समथिंग जो है रजिस्ट्रेशन हुआ था, और रजिस्ट्रेशन और फॉर्म अप्लाई में दोनों में बहुत अंतर है। अंतर कैसे है सो सुनिए। जब आप सी जी एल थ्री का जब फॉर्म भराया था तो रजिस्ट्रेशन उसका पता है पंद्रह लाख करीब करीब रजिस्ट्रेशन हुआ था, और जब फॉर्म फिल का पूरा एक्यूरेट जब डाटा आया तो नाइन तो नाइन पॉइंट वन टू लाख का डेटा आया था, यानी कि आप सीधा जो है छः करीब करीब छः लाख जो है कम हो गया था। तो इसलिए इस चीज़ पे जो है उनको ध्यान देना होगा। खैर उनको उनको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है भाई, आप लोग को ध्यान देने की ज़रूरत है, उनको तो कुछ नहीं हो वैसा, वे तो अपना वीडियो बना करके चल जाते हैं। अगला दिन जो है, पिछला बार जब कोर्ट रीडर का जब एग्ज़ाम हुआ था, उनका वीडियो होगा तो देखिएगा, कोर्ट रीडर का एग्ज़ाम हुआ था, जिस दिन एग्ज़ाम हुआ था उसी दिन शाम में आए बेचारे और एकदम बोल रहे हैं कि कट ऑफ जो है बहत्तर नंबर से एक नंबर कम नहीं जाएगा, सत्तर नंबर से एक नंबर कम नहीं जाएगा, कोई बोल रहा है कि ऐसे जाएगा, कोई बोल रहा है वैसे जाएगा। अरे भाई एग्ज़ाम का पैटर्न देखो, क्वेश्चन का लेवल देखो। और वे हाई कोर्ट वाला जो है यहाँ पे दे रहे थे, तो हाई कोर्ट का क्वेश्चन भाई साहब बहुत इजी क्वेश्चन आया हुआ था, इसीलिए जो है अस्सी नंबर चला गया था कट ऑफ जनरल का, इक्यासी नंबर। ठीक है, और civil_court का जो ये कोर्ट रीडर का जो क्वेश्चन था हाई कोर्ट की अपेक्षा बहुत ज़्यादा टफ था। ठीक है, इसलिए इसका कट ऑफ जो है डाउन हो गया था। कितना कट ऑफ गया था? मात्र चौवन, हम देखिए लास्टली चौवन नंबर बोले थे, कट ऑफ गया पचपन नंबर। ठीक, वे लोग बहत्तर नंबर बोल रहे थे। उसके बाद आपको बताते हैं एक चीज़ और, जब मेंस का एग्ज़ाम हुआ तो वहाँ पे सभी लोग का कहना था कि पैंसठ नंबर कट ऑफ जाएगा, सत्तर पैंसठ नंबर, साठ से कोई नीचे बोल ही नहीं रहा था, साठ से कोई नीचे बोल ही नहीं रहा था। हम ही एक ऐसा शख्स हैं, पूछिएगा किसी से भी जो भी कोर्ट रीडर का एग्ज़ाम दिया होगा लड़का, उसे पूछिएगा कि हमने हमेशा बोला है कि चालीस नंबर हम बता रहे थे, छत्तीस नंबर पे जो है रिजल्ट दिया है सबको, ठीक है। चालीस नंबर मोटा मोटी हम बता रहे थे, लड़कियां परेशान थी कि सर जी हम छत्तीस नंबर आ रहा है, मेरा होगा कि नहीं। सबको मैंने आश्वासन दिया था कि होगा होगा, और देखिए ईश्वर की कृपा है, हुआ भी, सबका हुआ। हाँ, अब आगे टाइपिंग में क्या होगा नहीं होगा वो तो अलग चीज़ है, टाइपिंग उनका अपना है स्किल, अगर है तो ठीक है, नहीं है तो भी हम क्या कर सकते हैं उसमें, ठीक है। हाँ, टाइमिंग का जो है, टाइमिंग कोई एक्यूरेट सही से आपको नहीं बता सकता है, हो सकता है किसी कारणवश टाइम और भी लेट हो जाए। तो दोस्तों आपको जो भी कंटेंट देंगे ना वो ज़बरदस्त देंगे, एक एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं प्यून की बात करते हैं। देखिए देखिए दोस्तों, प्यून में क्या है ना, प्यून में कि आपको एक पीटी का एग्ज़ाम होना है, ठीक है, ये 85 नंबर का होगा, और दूसरा जो है उसके बाद इंटरव्यू होना है, ठीक है, इंटरव्यू होना है। तो पीटी का एग्ज़ाम पचासी नंबर का होगा, पैंतीस नंबर का हिंदी लेगा, पैंतीस नंबर का जो है आपको जो है हिंदी के बाद मैथ होगा, और पंद्रह नंबर का जो है इंग्लिश होगा, ठीक है। पंद्रह नंबर का जो इंग्लिश होगा सिर्फ वर्ड से रिलेटेड होगा, ये भी आपको हिंदी भी वर्ड से रिलेटेड ज़्यादा होगा। वर्ड बोले तो वर्ड समझ रहे हैं, एंटोसाइनो ये सब, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, प्रोवर्ब्स, ये सब जो है आपको मिल देखने को मिलेगा यहाँ पे हिंदी हिंदी या इंग्लिश दोनों में। मैथ जो होगा, मैथ हम आपको जो है यहाँ पे पूरा कराएंगे भाई। दो सौ उनचास रुपया ज़्यादा नहीं है बैच का मेरा दाम दो सौ उनचास रुपया है, टोटल कराएंगे आपको, ठीक है, syllabus पूरा ख़त्म कराएंगे दो सौ उनचास में। और जिसमें जो है आपको क्या करना है कि seven two five zero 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 इस पर जो है ना फाइव सिक्स वन सिक्स पे ये मेरा यूपीआई का भी नंबर है और दूसरा ये मेरा जो है व्हाट्सअप नंबर है, whatsapp number है। तो ये दोनों पे आप जो है आ, हमको क्या कर सकते हैं, यूपीआई कर सकते हैं, ठीक है, यूपीआई यूपीआई कर सकते हैं इस पे, और इसी व्हाट्सअप पे आ, शेयर कर सकते हैं स्क्रीनशॉट उसका। उसके बाद में हम आपको जो है आ, ग्रुप में अभी ऐड कर देंगे, ठीक।
ग्रुप में आपको ऐड कर देंगे और वहाँ से आप तैयारी कीजिएगा। डेली सेट प्रैक्टिस भी कराते हैं, एक दिन गैप करके उसका discussion भी कराएंगे, ठीक है दोस्तों। तो यही ये सारा चीज़ जो है हम आपको मात्र दो सौ उनचास रुपये में देने वाले हैं। तो जो भी लोग आपके संपर्क में होंगे, आप कहीं भी तैयारी करते हो और कहीं भी पढ़ते हो, कहीं भी सेट प्रैक्टिस करते हो, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो है आप इसको ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए आ, सबसे मेन जो है ना, मतलब ये दो सौ उनचास रुपये भी हम नहीं लेते। इसके पीछे मेरे लेने का ये रीज़न है कि हमको ये सब स्टूडियो सेटअप करना है। स्टूडियो सेटअप करेंगे, आपको बढ़िया से जो है कंटेंट दे सकते हैं। थोड़ा सा आपको जो है ना ये चीज़ लाइट वाइट सब चीज़ सही मिलेगा, ठीक। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।